दोस्तों, राशन कार्ड में E-kyc का डेट एक्सटेंड हो चुका है, उसका डेट कब तक बढ़ा हुआ है और उसका प्रोसेस क्या क्या है मैं आपको सारा इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आप डेट रहते हुए अपना केवाईसी नहीं कराते हैं तो क्या आपका राशन कार्ड निरस्त हो जाएगा या बचा रहेगा, तो उसके बारे में आपको मैं जानकारी देने वाला हूं कि अगर आपने E-kyc नहीं कराया हुआ है तो आपका राशन कार्ड निरस्त हो जाएगा या नहीं रहेगा। तो आपको क्या करना होगा, अगर निरस्त हो जाएगा तो क्या करना होगा अगर आप टाइम पे E-kyc नहीं करा पाते हैं। तो दोस्तों, फूड डिपार्टमेंट से न्यू अपडेट क्या निकल के आ रहा है, आइए मैं आपको लाइव रूबरू करा देता हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने जागरण न्यूज़ को ओपन किया हुआ है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको राशन कार्ड धारकों के लिए एक अपडेट आया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है राशन कार्ड का, यहाँ पे स्टेटस आपको बताया गया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राशन कार्ड धारकों के लिए जरूरी खबर, E-kyc की अंतिम तारीख में हुई बदलाव बड़े डिटेल का हुआ है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है आपको अब कि अब आप 31 दिसंबर तक अपने राशन कार्ड की E-kyc करा सकते हैं। पहले इसी आखिरी तारीख 30 सितंबर थी। E-kyc न कराने पर आपका राशन कार्ड निरस्त हो सकता है, इसलिए जल्द से जल्द अपना नज़दीकी राशन की दुकान पर जाकर E-kyc करा ले। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे कि आपको बताया गया है कि यहाँ पे आपका पहला डेट था, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहला डेट आपका 30 सितंबर तक यहाँ पे आपका था, ठीक है। यानी इसी पिछले महीने में 30 सितंबर तक आपको लास्ट डेट आपका था, ठीक है। तो दोस्तों उसी को देखते हुए आपको नया डेट जारी किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब आप 31 दिसंबर तक आप अपना E-kyc करा सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अगर आपने अपना E-kyc नहीं कराया तो यहाँ पे आपका राशन कार्ड निरस्त हो सकता है, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है, ठीक है। अगर आप अपने राशन कार्ड में जल्द से जल्द E-kyc नहीं करा रहे हैं तो आपका राशन कार्ड निरस्त हो सकता है, यहाँ पे आपको ये भी बताया जा रहा है। तो दोस्तों आप लास्ट डेट को ख़त्म होने से पहले आप अपना E-kyc करा लें, अन्यथा आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे सूचित किया जा रहा है कि आपका राशन कार्ड निरस्त भी हो सकता है। तो दोस्तों इसी तरह से मैं आपको ले चलता हूँ कि फूड डिपार्टमेंट ने अपना एक ट्वीट किया हुआ है, ठीक है। तो उस ट्वीट में आपको क्या बताया जा रहा है, आइए मैं आपको उस पेज को लॉगिन करके आपको ट्विटर अकाउंट पे आपको दिखा दे रहा हूँ। तो मैं दोस्तों आपको डायरेक्ट ट्विटर अकाउंट पे लेके जा रहा हूँ, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका ट्विटर अकाउंट पे ये पोस्ट आया हुआ है, डिपार्टमेंट ऑफ फूड के तरह से ये पोस्ट आया हुआ है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ये भी बताया गया है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे E-kyc का उद्देश्य लाभार्थी की पहचान को सत्यापित करना है, ताकि राशन विवरण अधिक पारदर्शी हो सके। अगर कोई व्यक्ति समय पर E-kyc नहीं करा पाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बताया गया है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर E-kyc अपने समय पे नहीं करा पाता है तो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तो भी उसका राशन कार्ड रद्द नहीं किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि सभी को E-kyc कराने के लिए पर्याप्त समय और सुविधा दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि आप अगर समय पे E-kyc नहीं करा पाते हैं तो भी आपका राशन कार्ड निरस्त नहीं किया जाएगा, क्योंकि आप जहाँ भी अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए आपके घर में या परिवार के सदस्य में कोई लोग बाहर गया हुआ है जॉब करने के लिए, कोई नौकरी पे गया हुआ है, बार बार घर आके अपना E-kyc कराने के लिए कोई बाहर से तो नहीं आएगा ना। तो दोस्तों आपको ये बहुत टाइम दिया जाएगा। तो जो आप देख सकते हैं कि आपका डेट 30 सितंबर तक था, उस डेट को बढ़ा के 31 दिसंबर तक कर दिया गया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको ये भी बताया जा रहा है कि आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका डेट और भी आगे एक्सटेंड भी हो सकता है, ठीक है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरा पर्याप्त समय दिया जाएगा कि आप अपने घर पे आके, आप अपने राशन दुकान पे जाके आप अपना E-kyc करा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका ये ट्वीट जो है दोस्तों, यहाँ पे सीधे फूड डिपार्टमेंट से आया हुआ है ये ट्वीट, ठीक है, और ये पोस्ट आया हुआ है, ठीक है। तो आपको ये भी सूचित किया जा रहा है कि आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना E-kyc आराम से घर बैठे आके अपना करा सकते हैं, आप अपने राशन दुकान पे जाके। अगर आप कहीं गए हुए हैं, दिल्ली, मुंबई, चाहे जहां भी आप रहते हो, काम करते हैं, तो वहां से आके आपको अपने घर में जहां पे आपका राशन मिलता है वहां पे जाके आप अपने E-kyc को करा सकते हैं। या इन दिनों के अंदर, 3 महीने के अंदर आपको ऑनलाइन का भी सुविधा प्रोवाइड हो सकता है। ये भी हो सकता है कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप जहां भी हैं तो आप अपना राशन कार्ड में E-kyc भी करा सकते हैं। हो सके तो ये भी सुविधा आपको मिल सकता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक और आपको चीज़ यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिथक का ऑप्शन दिया है और यहाँ पे आपको बताया गया है E-kyc न कराने पर राशन कार्ड रद्द हो जाएंगे। दोस्तों ये सरासर ये गलत बात है, ठीक है। दोस्तों आपको पूरा टाइम दिया जाएगा कि आप अपने राशन कार्ड में E-kyc करा लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तथ्य का यहाँ पे एक और आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है यह पूरी तरह से गलत है। अगर कोई व्यक्ति समय पर E-kyc नहीं करवा पाता तो भी उसका राशन रद्द नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया गया है यहाँ पे आप अगर समय पे E-kyc नहीं कराते हैं, जो आपको डेट दिया गया है 31 दिसंबर का जो डेट एक्सटेंड करके आपको मिला है, अगर उस डेट में भी आपका राशन कार्ड में E-kyc नहीं हो पा रहा है तो आपका राशन कार्ड रद्द नहीं होगा, आपको और भी समय दिए जाएंगे कि आप अपने पर्याप्त समय में अपना राशन कार्ड में E-kyc करा लें, ठीक है। तो दोस्तों आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आप परेशान ना होइए, आप इस ट्वीट को देखिए और दोस्तों इस वीडियो को अपने रिलेटिव में और शेयर करें ताकि वो भी टेंशन ना लें। ये आपको सीधा फूड डिपार्टमेंट से ये पोस्ट आया हुआ है, आप देख सकते हैं ट्विटर अकाउंट पे मैंने यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने E-kyc को करा सकते हैं, आपको पूरी टाइम मिलेगी, आप घर बैठे अपने E-kyc को कर सकते हैं आराम से, ठीक है। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत समय मिलने वाला है E-kyc कराने के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अपने रिलेटिव में, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी अधिक से अधिक जानकारी मिल सके। तो दोस्तों मैं इसी तरह की वीडियो आपको देता रहूँगा, जो भी आपके राशन कार्ड में अपडेट आएंगे मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।